हेलो गाइस, कैसे हो? स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पंटिस पर। आज मैं आपके साथ हाई रिक्वेस्ट वीडियो के साथ आज मैं आपके लिए लेकर लिप्स को कैसे पिंक बनाना है, सुंदर बनाना है। सुंदर लिप्स पाने का किसको चाहत नहीं होती, क्योंकि हम लिपस्टिक लगा लगा के हमारे जो है लिप्स काले हो जाते हैं। लिप्स का कालापन दूर करने के लिए यहाँ पे मैं तीन टिप्स लेके आई हूँ। तीनों टिप्सों को आप फॉलो करोगे तो आपके जी जितना भी कालापन है लिप्स का दूर हो जाएगा, आपके लिप्स बिल्कुल सुंदर हो जाएंगे। चलो करते हैं वीडियो को स्टार्ट। नंबर वन वो है स्क्रब। स्क्रब हमारे लिप्स को साफ़ करेगा, सुंदर बनाएगा, जितनी भी डेड स्किन होएगी रिमूव हो जाएगी। सबसे पहले आपने एक चम्मच लेना है शुगर पाउडर। अगर आपके पास शुगर पाउडर नहीं है तो चीनी को मिक्सी में ग्राइंड करके हाथों हाथ शुगर पाउडर तैयार कर सकते हैं। अब जो मैं दूसरा इंग्रेडिएंट्स ले रही हूँ वो है शहद। शहद आप कोई भी ब्रांड का ले सकते हैं, मैंने डाबर वाला लिया है। शहद हमारे लिप्स को सुंदर करता है और मुलायम बनाता है। शहद जैसे हमारे स्किन के लिए ज़रूरी है वैसे ही हमारे लिप्स पर भी उतना ही काम करता है, क्योंकि शहद में एंटी मार्बल होता है जो लिप्स को सुंदर करने में काम आता है और सॉफ्ट भी करता है। जैसे कि कई लड़कियों को लिपस्टिक लगाना बिल्कुल भी पसंद नहीं है तो वो डेली ही स्क्रब को कर सकती हैं। आप दस दिन के लिए स्क्रब को बना के रखेंगी तो इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, क्योंकि अपने घर के नेचुरल से ही इसको बनाया है। आपके बिल्कुल लिप्स है जो सॉफ्ट हो जाएंगे, ब्लूम करेंगे, पिंक हो जाएंगे। आप खुद देखोगे कि इसका रिजल्ट आपके अगर बिल्कुल ज़्यादा ज़्यादा ही कालापन आ रहा है तो काली परत हटाने में अगर आपके सूखे ज़्यादा ही लिप्स है तो बिल्कुल सॉफ्ट baby soft lips हो जाएंगे स्क्रब करने से, और बिल्कुल काली परत है जो बिल्कुल साफ़ हो जाएगी, क्लीन हो जाएगी। स्क्रब आपको हफ्ते में। नंबर टू वो है अपना पैक। पैक हमारे लिप्स को कालापन को दूर करेगा, हमारे लिप्स को साफ़ करेगा, ब्लूम करेगा, सुंदर बनाएगा। पैक बनाने के लिए फ़र्स्ट इंग्रेडिएंट्स ले रही हूँ मैं पटैटो। पटैटो आपने फ्रेश ही लेना है। यहाँ पे मैंने फ्रेश पटैटो लिए है। अब हम इसको पिलर कर लेंगे, छील लेंगे। छीलने के बाद आपने वॉश करके इसको जूस के लिए हम यूज़ करेंगे, क्योंकि जो पटैटो है पटैटो ब्लीच की तरह काम करता है। अब इसको हम यूज़ निकालेंगे। आपने ऐसे ही ग्राइंड कर लेना है, हमें कम ही चाहिए। अब आप आधा ले रहे हो तो आपने आधा टुकड़ा ही ले लेना है। देखो मैंने इसको ग्राइंड कर लिया है, आपने भी ऐसे ग्राइंड कर लेना है। आप आधा टुकड़ा भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे आधे से भी आधे टुकड़े का हम जूस निकालेंगे। चम्मच लेना है अपने बेसन। बेसन हमारे लिप्स को साफ़ करेगा, जितना भी कालापन होएगा वो दूर हो जाएगा। हाफ स्पून लेनी है अपने हल्दी। हल्दी मैंने यहाँ पे किचन की ली है, आपने किचन की भी ले सकते हैं, कस्तूरी हल्दी भी ले सकते हैं। किचन की हल्दी में ये है कि इसका रिजल्ट अच्छा आएगा।
अब जो तीसरा इंग्रेडिएंट्स है वो है अपना पोटैटो का जूस। पोटैटो का जूस भी मैं एक चम्मच लूँगी इसमें, क्योंकि वो हमारा ब्लीच की तरह काम करेगा। पैक लगाने से पहले सबसे पहले अपने लिप्स को अच्छी तरह क्लीन कर लेना है, क्योंकि हमने स्क्रब किया था तो स्क्रब को पहले अच्छी तरह रुमाल से क्लीन कर लेना है। आप गीले रुमाल से भी क्लीन कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैंने पैक बनाया था, अब पैक अपने लिप्स पर लगाएंगे। लिप्स पर क्योंकि पैक लगाएंगे तो हम इसकी मसाज भी करेंगे, इसलिए हम मैंने बोला था आपको कि आप अपने पहले रिमूव कर ले अपने लिप्स को, फिर ही आपने पैक लगाना है। पैक से ये है कि हमारी जितनी भी काली परत होएगी बिल्कुल क्लीन और साफ़ हो जाएगी। आपको एक बार में इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट आएगा। जैसे मैं लगा रही हूँ, आपने डबल परत में लगाना है इसको, फिंगर की मदद से, ब्रश से नहीं लगाना, ब्रश से ये बिल्कुल नहीं लगेगा। आपने फिंगर से ही ऐसे पैक को लगाना है, डबल शेड में इसको लगा लेना है। अगर आपका पैक बच जाता है तो आप स्टोर करके भी रख सकते हैं, क्योंकि लिप्स को कम ही लगता है। अगर आपके लिप्स बहुत ज़्यादा काले हैं तो आप डेली ही इस पैक को लगाना है। लगाने के बाद आपके बिल्कुल जो है कालापन है बिल्कुल साफ़ हो जाएगा आपके लिप्स का। 20 मिनट के लिए 20 मिनट में इस पैक को छोड़ दिया था। अब हम लेमन से इसको रब कर लेंगे। आधा टुकड़ा मैंने लिया है लेमन का, आपने आधा टुकड़ा ही लेमन का लेना है, पूरा आपने वेस्ट बिल्कुल नहीं करना। आधे टुकड़े से ही हमारे जो है लिप्स बिल्कुल साफ़ हो जाएंगे। आपने डायरेक्ट लेमन को यूज़ नहीं करना, आपने पैक लगा के ही यूज़ करना है। यूज़ करने से देखो मेरे जो है पिंक लिप्स पिंक हो रहे हैं, ब्लूम हो रहे हैं। आपने ऐसे ही इसको पाँच मिनट के लिए आपने रब करना है। रब करने से हमारी जितनी भी काली परत होएगी बिल्कुल साफ़ और क्लीन हो जाएगी। देखो मैंने अब गीले रुमाल से अपने लिप्स को साफ़ कर लिया है। साफ़ करने के बाद देखो मेरे बिल्कुल जो है लिप्स वो बिल्कुल साफ़ हो गए हैं। नंबर थ्री वो है ग्रेसलिन। ग्रेसलिन हमारे लिप्स को सॉफ्ट करेगी, मुलायम करेगी। पैक लगाने के बाद मॉइस्चराइज़र लगाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप कोई भी मॉइस्चराइज़र लगा रहे हैं तो आपने ये ध्यान रखना है कि हमारे लिप्स पर जो काम करे आपने वही मॉइस्चराइज़र लेना है। आप एलोवेरा जेल भी ले सकते हैं, मैंने यहाँ पे ग्रेसलिन ली। अगर आपको जो मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।